अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की जो टेस्ट सीरीज़ चल रही है उसके तीसरे टेस्ट मैच की, और ये टेस्ट मैच जो है सिडनी के अंदर चल रहा है। तो भाई आज जो था डे थ्री स्टार्ट हुआ था, तो आपको थोड़ा सा बहुत मैं ब्रीफिंग दे दूँ डे टू के बारे में। तो डे टू के दिन जो था, डे टू में ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रहा था, वार्नर और जो है उस्मान ख्वाजा बैटिंग पे थे। तो डे टू जो है ज़्यादा गेम नहीं हो पाया डे टू के दिन, क्योंकि बारिश की वजह से वो दिन ख़त्म हो गया था और ऑस्ट्रेलिया ने सिर्फ 110 रन ही बनाए थे 46 ओवर खेल के। तो भाई डे थ्री का जब स्टार्ट, और उनके दो आउट हो जाते हैं डे टू पे, तो वार्नर और आपका उस्मान ख्वाजा दोनों उनके ओपनर्स आउट हो जाते हैं। तो आज जो है डे थ्री शुरू होता है, तो लबुशेन और स्मिथ बैटिंग कर रहे होते हैं। तो भाई जब वो दोनों बैटिंग कर रहे होते हो तो लबुशेन और स्मिथ जो है आज शानदार पार्टनरशिप स्टैंड देते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम को 79 रन का। लबुशेन जो है 60 रन बनाते हैं और स्मिथ जो है 38 रन बना के आउट हो जाते हैं। उसके बाद हमने यही देखा कि लबुशेन भी स्मिथ के आउट होते ही आउट हो जाते हैं। तो इस तरीके से जो है 187 रन के ऊपर स्मिथ और लबुशेन दोनों आउट हो जाते हैं। फिर हमने देखा कि भाई ऑस्ट्रेलिया की टीम से कोई भी बड़ी पार्टनरशिप नहीं लगा हुआ आया। पाकिस्तान ने शानदार बॉलिंग की है आज के मैच के अंदर, ऑस्ट्रेलिया की टीम को रिस्ट्रिक्ट किया। लेकिन फिर हमने ये देखा कि एक अच्छी पार्टनरशिप आखिर में जो है मार्श की और कैरी की लगती है, जो ऑस्ट्रेलिया की टीम की इनिंग को बिल्ड करता है और ऑस्ट्रेलिया का स्कोर जो है काफ़ी आगे तक ले जाता है स्कोर बोर्ड में। तो भाई इन दोनों की जो पार्टनरशिप होती है वो 89 रन की लगती है। मार्श जो है 54 रन बनाते हैं और कैरी जो है एटी, ओ, 38 रन बना के आउट होते हैं। तो वही पाकिस्तान ने जो है इतनी शानदार बॉलिंग की है कि फर्स्ट इनिंग के अंदर के पाकिस्तान की टीम ने जो है ऑस्ट्रेलिया को 299 रन पे रिस्ट्रिक्ट कर दिया और पाकिस्तान की ऑलरेडी जो है पहले इनिंग जो ऑस्ट्रेलिया जो है 299 पे आउट हुआ तो पाकिस्तान जो है 14 रन लीड पे था ऑस्ट्रेलिया के ऊपर ही। तो भाई अगर अब हम पाकिस्तान की बॉलिंग की बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से जो है साजिद खान ने एक विकेट ली है, मीर हमजा ने एक ली, सलमान आगा ने दो विकेट्स ली और आमिर जमाल ने जो है छः विकेट्स ली हैं। अगर हम बात करें भाई पहली इनिंग की जो है किसकी सबसे अच्छी गुजरी, तो भाई वो हम बोलेंगे कि आमिर जमाल की अच्छी गुजरी, क्योंकि उन्होंने जो है पहली इनिंग के अंदर 82 रन्स भी स्कोर किए हैं और 6 विकेटें भी ली हैं। तो समझ लें उनकी पहली टेस्ट सीरीज़ है ये, उनका डेब्यू हुआ, ये डेब्यू सीरीज़ है और सीरीज़ में इन्होंने शानदार परफॉर्मेंस दी है एज अ बैटर भी और एज अ बॉलर भी। तो भाई ये थी ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट विकेट इनिंग्स की हाईलाइट्स। जब हम बात करते हैं पाकिस्तान की बैटिंग की, तो पाकिस्तान की टीम जब बैटिंग करने के लिए आई तो कंडीशंस जो थी काफ़ी ख़राब हो चुकी थी बैट्समैन के लिए और बॉलर्स के लिए बहुत अच्छी कंडीशंस थी। तो हमने यही देखा कि अब्दुल्ला शफीक जब बैटिंग कर रहे थे तो मिचेल स्टार्क ने उनको एक शानदार इनस्विंगर मारी जिस पे वो बोल्ड हो गए थे। और उसके बाद फिर हमने यही देखा कि ज़ीरो रन पे पाकिस्तान की एक विकेट गिर जाती है। फिर शान मसूद बैटिंग करने के लिए आते हैं और वो भी जो है ज़ीरो रन स्कोर कर पाते हैं सेकंड इनिंग के अंदर।
तो इस तरीके से पाकिस्तान के जो है एक रन के ऊपर दो खिलाड़ी आउट हो जाते हैं। फिर हमने ये देखा कि एक अच्छी पार्टनरशिप लगती है बाबर आजम और साइम अयूब की। वो दोनों जो है पाकिस्तान की टीम का जो स्कोर है थोड़ा बढ़ाते हैं और इनकी जो पार्टनरशिप होती है, थर्ड विकेट पार्टनरशिप होती है बाबर आजम और साइम अयूब की, और ये लगती है 57 रन की। हमने फिर ये देखा कि साइम अयूब जो है उनका पहला टेस्ट मैच है, पहली इनिंग में तो परफॉर्म नहीं कर पाए थे, जीरो रन पे आउट हुए थे, लेकिन सेकंड इनिंग में उन्होंने थोड़ा बहुत परफॉर्म किया, 33 रन बना के सेकंड इनिंग्स में साइम अयूब आउट हो जाते हैं। लेकिन हमें जो है अभी जो है पाकिस्तान की जो टीम है, अगर पाकिस्तान टेस्ट सीरीज़ हार के भी आता है तो हमें पाकिस्तान को सपोर्ट करना है, पाकिस्तान की टीम को, क्योंकि ये बिल्कुल नई टीम गई है खेलने के लिए टेस्ट सीरीज़ ऑस्ट्रेलिया, और ये नए लड़के हैं, इनको हम अभी सपोर्ट करेंगे तो इन फ्यूचर पाकिस्तान को आगे कई मैचेस जितवाएंगे। क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का टूर होता है पाकिस्तान का हमेशा ही बहुत ख़तरनाक और बहुत मुश्किल टूर होता है, इसमें पाकिस्तान की टीम परफॉर्म नहीं कर पाती। हमने यही देखा कि लास्ट उनतीस सालों से पाकिस्तान अभी तक ऑस्ट्रेलिया के अंदर कोई टेस्ट मैच भी नहीं जीता है। तो भाई फिर ये हुआ कि साइम अयूब थर्टी थ्री रन पे आउट हो जाते हैं। फिर हमने ये देखा कि बाबर आजम भी जो है ज़्यादा बड़ा स्कोर करने में कामयाब नहीं रहते। दो हज़ार तेईस भी बाबर आजम का बिल्कुल ही फ्लॉप गया है, उन्होंने जो है इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी, लेकिन फिर भी जो तीनों फॉर्मेट्स के अगर हमने उनके स्कोर बनाए तो तकरीबन बारह सौ रन बनाए थे उन्होंने दो हज़ार तेईस के अंदर। तो भाई अभी उनका दो हज़ार चौबीस स्टार्ट हुआ है, उनका दो हज़ार चौबीस भी जो है बाबर आजम का कोई इतना ख़ास स्टार्ट नहीं हुआ, क्योंकि ये दो हज़ार चौबीस का बाबर आजम का पहला टेस्ट मैच था और उन्होंने पहली इनिंग में भी कोई ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं किया और दूसरी इनिंग में भी बाबर आजम जो है तेईस रन बना के आउट हो जाते हैं इस मैच के अंदर। <clears throat> फिर हमने यही देखा कि एक के बाद एक जो है पाकिस्तान की विकेट गिर गिर जाती, कोई भी जो है पाकिस्तान की इनिंग को बिल्ड नहीं कर पाता अब तक। लेकिन फिर हमने ये देखा कि ऑस्ट्रेलिया ने शानदार बॉलिंग की है डे थ्री के दिन, शानदार, और पाकिस्तान की टीम को रिस्ट्रिक्ट किया है। और हमें देखने में ये आया कि हेज़लवुड ने एक ओवर के अंदर पाकिस्तान के तीन प्लेयर्स को आउट कर दिया। साजिद खान, सऊद शकील और सलमान आगा जो है हेज़लवुड, इन तीनों को एक ही ओवर में आउट कर देते हैं। तो भाई उसके बाद जो है बैटिंग कर रहे होते हैं रिजवान और आमिर जमाल। तो ये दोनों जो बैटिंग कर रहे होते हैं तो समझ लें आप लास्ट ओवर रह जाता है आज के दिन का, तो वो आज के दिन का लास्ट ओवर निकाल देते हैं कुछ भी करके। और डे थ्री के एंड पे पाकिस्तान का स्कोर होता है सिक्सटी एट रन होता है और पाकिस्तान के सिक्सटी एट पे सात खिलाड़ी आउट हो जाते हैं सेकंड इनिंग के अंदर। तो वही पाकिस्तान जो है अभी तकरीबन ऑस्ट्रेलिया को सेवन सेवन एट्टी रन की लीड दे चुका है, लेकिन पाकिस्तान को कम से कम भी अगर ये मैच जीतना है तो ऑस्ट्रेलिया को एक अच्छा टोटल सेट करके देना होगा तकरीबन थ्री हंड्रेड तक का। अभी कल का दिन भी है पाकिस्तान के पास, तो पाकिस्तान जो है कल अच्छी बैटिंग करे, आमिर जमाल और रिजवान एक शानदार पार्टनरशिप लगाएं, एटलीस्ट दोनों सेंचुरी स्कोर करें या फिफ्टी फिफ्टी भी स्कोर करें, जितना भी स्कोर करते हैं पाकिस्तान के लिए उतना अच्छा होगा, क्योंकि जितना पाकिस्तान ये दोनों स्कोर करेंगे पाकिस्तान का टोटल ज़्यादा होगा और ऑस्ट्रेलिया को जो है टारगेट भी ज़्यादा का मिलेगा। तो भाई ये थी डे थ्री की अपडेट पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट की।
अच्छा भाई, पाकिस्तान के जो है कोई भी बैट्समैन अभी सेकंड इनिंग में बड़ा स्कोर करने में कामयाब नहीं हुए, लेकिन अगर हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग की तो उन्होंने शानदार बॉलिंग की है सेकंड इनिंग के अंदर और पाकिस्तान की टीम को रिस्ट्रिक्ट कर दिया 68 रन के ऊपर। अगर हम ऑस्ट्रेलिया के कुछ बॉलर्स के स्टैट्स के बात करें तो वो कुछ इस तरीके के हैं। स्टार्क ने जो एक विकेट ली है, लिन और हेड ने भी एक विकेट ली है और हेजलवुड ने सेकंड इनिंग के अंदर शानदार बॉलिंग की है और उन्होंने पाकिस्तान के चार खिलाड़ियों को अब तक आउट कर दिया है। तो भाई ये थी पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की सेकंड इनिंग्स की हाइलाइट्स अब तक की और डे थ्री की हाइलाइट्स। तो हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका और इंडिया की सीरीज़ के बारे में। इनका भी दूसरा टेस्ट मैच चल रहा था और इनका जो है सीरीज़ का दूसरा मैच था, इसका डे टू जो था कल था। तो भाई पहली पहले दिन के एंड पे हमने ये देखा था कि और साउथ अफ्रीका की जो है दूसरी इनिंग्स भी शुरू हो गई थी। पहली दिन ही जो है तेईस विकेट्स गिर जाती हैं ऑस्ट्रेलिया के, इंडिया के भी दस आउट हो जाते हैं और साउथ अफ्रीका के भी दस आउट हो जाते हैं। उसके बाद हमने ये देखा था कि साउथ अफ्रीका की दूसरी इनिंग शुरू होती है तो वो भी अराउंड सिक्सटी फिफ्टी सिक्सटी रन के अराउंड जो है सेकंड इनिंग के अंदर साउथ अफ्रीका के तीन आउट हो जाते हैं और इंडिया जो है शानदार बॉलिंग करता है। फिर जो है कल के दिन कुछ हुआ इस तरीके से कि साउथ अफ्रीका का कोई भी बैट्समैन बड़ा स्कोर बनाने में कामयाब नहीं रहा। सिर्फ साउथ अफ्रीका की तरफ से मार्करम ने सेंचुरी स्कोर की और उसके अलावा उनका कोई भी बैट्समैन बीस रन भी नहीं बना पाया। मैक्सिमम जिसने भी बनाया वो स्कोर वो पंद्रह, बारह या ग्यारह था। तो ना ही कोई उनकी पार्टनरशिप लग पाई साउथ अफ्रीका की कि वो बड़ा स्कोर कर पाते और इंडिया को जो है वो रिस्ट्रिक्ट कर लेते, क्योंकि जिस तरीके की विकेट थी अगर वो साउथ अफ्रीका इंडिया को अच्छा थोड़ा 200 रन तक का ढाई सौ रन का टारगेट दे देता तो आराम से ईजिली साउथ अफ्रीका जो है ये मैच जीत जाता हो, क्योंकि उनके बॉलर शानदार बॉलिंग कर रहे थे इस मैच के अंदर। तो भाई हुआ फिर यही है कि क्या कहते हैं साउथ अफ्रीका की सेकंड इनिंग के अंदर 176 रन पे ऑल आउट हो जाते हैं और जो साउथ अफ्रीका का सेकंड इनिंग में हाईएस्ट स्कोरर होते हैं वो होते हैं मार्करम, जो एक सौ छः रन स्कोर करते हैं। तो भाई उसके बाद हमने ये देखा कि इंडिया की बैटिंग शुरू होती है तो इंडिया को जो है साउथ अफ्रीका टारगेट देता है वो 79 रन का देता है। इंडिया को चार दिन के अंदर 79 रन बनाने होते हैं। हमने फिर ये देखा कि साउथ अफ्रीकन बॉलर्स ने शानदार बॉलिंग की, उन्होंने जो है काफ़ी हद तक जो है अच्छी बॉलिंग की, उन्होंने इंडिया के बैट्समैन को रोका, लेकिन जाहिर सी बात है टारगेट जब इतना कम होगा तो बॉलर्स भी कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इंडिया ने वही 79 रन का टारगेट जो है चेस कर लिया था तीन विकेटों के नुकसान पे और इंडिया जो है दूसरा टेस्ट मैच सात विकेटों से जीत चुका है। तो भाई अगर हम साउथ अफ्रीका और इंडिया की सीरीज़ की बात करें तो इस सेकंड टेस्ट मैच का जो मैन ऑफ the match था वो था मोहम्मद सिराज, उन्होंने क्योंकि उन्होंने पहली इनिंग में छः विकेट्स ली थी और दूसरी इनिंग में उन्होंने एक विकेट ली थी। और अगर हम बात करें प्लेयर ऑफ the series की तो डीन एल्गर को प्लेयर ऑफ the series का अवार्ड मिला, 201 रन बनाए थे उन्होंने पूरी सीरीज़ के अंदर और उनके साथ जसप्रीत बुमराह को मिला क्योंकि उन्होंने बारह विकेटें ली थी इस टेस्ट सीरीज़ के अंदर। तो भाई ये थी अब तक की इंडिया और साउथ अफ्रीका की मैच की हाईलाइट्स और यही तो सब कुछ था आज की मेरी वीडियो में। तो अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर इसी तरीके की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहें। शुक्रिया।